हाय, हमारी बारह राशियाँ होती हैं, उनके कुछ एलिमेंट्स होते हैं और उनके कुछ डायरेक्शंस होते हैं। अगर आप हर राशि का एलिमेंट जान लें और उनका रिस्पेक्टिव डायरेक्शन जान लें तो आपके लिए अपनी पत्रिका को देख के ये जानना आसान होगा कि किस डायरेक्शन में आपको काम करना चाहिए। तो जो बारह राशियाँ हैं वो डिवाइडेड हैं एलिमेंट्स में। तो पहले तो जब हम फायर की राशि ले लें, यानी कि अग्नि की राशि ले लें, यानी कि वन फाइव नाइन, यानी कि मेष राशि, धनु राशि और सिंह राशि। मेष यानी कि एरीज, धनु यानी सेजिटेरियस और पाँच नंबर लियो यानी सिंह राशि। तो इन जो फायर एलिमेंट है इन राशियों का, इनका जो डायरेक्शन है वो ईस्टर्न डायरेक्शन है, यानी कि पूर्वी दिशा है। इसके बाद हम ले लेते हैं वाटर वाली राशियाँ। वाटर वाली राशियाँ कौन सी हैं? चार आठ बारह। चार मतलब कैंसर यानी कि कर्क राशि, आठ मतलब कि स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि, बारह मतलब कि मीन यानी कि पाइसेस। इन तीनों राशियों का जो एलिमेंट है वो वाटर है और इनका जो डायरेक्शन रूल करता है वो है नॉर्दर्न डायरेक्शन। तो अगर आप कर्क राशि के हैं तो आपका नॉर्थ डायरेक्शन आपके लिए बहुत मायने रखता है। वो नॉर्थ आप जितना साफ़ रखेंगे, साफ़ सुथरा रखेंगे, वहाँ बाथरूम ना हो, किचन ना हो, उतना अच्छा होगा। और अब हम आ जाते हैं अर्थ, जो पृथ्वी तत्व की जो राशियाँ हैं वो कौन सी हैं? पृथ्वी तत्व की जो राशियाँ हैं वो हैं आपकी टॉरस, वो हैं आपकी कैप्रिकॉन और आपका वर्गो। तो टॉरस यानी कि वृषभ, वर्गो यानी कि कन्या, कैप्रिकॉन यानी कि मकर। तो इन तीनों राशियों को हम अर्थ एलिमेंट से जोड़ते हैं और इन तीनों राशियों का जो डायरेक्शन है वो है साउथ यानी कि दक्षिण दिशा। तो यदि आप कन्या राशि के व्यक्ति हैं और अगर आपको अपनी डायरेक्शन देखनी है तो वो साउथ है, साउथ में काम करना बेहतर है और ऑफ कोर्स साउथ को साफ़ सुथरा रखना भी बेहतर है। और तो हमने डिस्कस किया फायर, अर्थ। अब हम आ जाते हैं एयर पे। एयर की जो राशियाँ हैं वो हैं जेमिनाई, वो हैं आपका एक्वेरियस और लिब्रा। और एक्वेरियस यानी कि कुंभ, लिब्रा तुला और जेमिनाई यानी कि मिथुन। तो ये तीन राशियाँ जो हैं एयर राशियाँ हैं और इनको जो डायरेक्शन रूल करता है वो रूल करता है वेस्ट डायरेक्शन यानी कि पश्चिमी दिशा। तो आप मान लीजिए एक्वेरियस से रूल्ड है, आपकी राशि मान लीजिए कुंभ राशि है, तो आपके लिए जो है ये जो डायरेक्शन है वेस्ट, ये बहुत मायने रखता है। वेस्टर्न वॉल को हम एफर्मेशन की भी वॉल बोलते हैं, इसको ठीक रखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब कुछ प्लैनेट्स जो सेवन प्लैनेट्स हैं वो कुछ पर्टिकुलर डायरेक्शंस को रूल करते हैं। उस प्लैनेट की अगर महादशा चल रही हो तो उस जिस डायरेक्शन को वो रूल करता है उसकी तरफ बढ़ना, उसकी तरफ काम करना और उस डायरेक्शन में कोई बाथरूम ना होना, ये हमें हेल्प करता है। अब आ जाते हैं जैसे ईस्टर्न दिशा जो होती है वो रूल करता है आपका सन, और सन जो होता है आ, उसके जो ईस्टर्न दिशा के जो गॉड हैं वो इंद्र हैं। लाइकवाइज जो नॉर्थ है उसको जो प्लैनेट रूल करता है वो मरकरी यानी कि बुध, और बुध जो इस डायरेक्शन के स्वामी हैं नॉर्दर्न दिशा के, उसको कुबेर जो डेटी हैं वो रूल करते हैं, कुबेर यानी कि धन। इसलिए हम कहते हैं कि Vastu में नॉर्थ डायरेक्शन में जो एन थ्री और एन फोर जो होते हैं, ये जो डायरेक्शंस होते हैं, ये हम इनको बहुत अच्छा मानते हैं। मुख्य और भलाट इनके देवता होते हैं। इसकी एंट्री हम इसको बहुत शुभ मानते हैं बिकॉज़ यहीं से लक्ष्मी आती है। तो नॉर्दर्न डायरेक्शन आपका साफ़ रहे। मरकरी की अगर महादशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, तो नॉर्थ से रिलेटेड है। नॉर्थ जितना साफ़ सुथरा रहेगा लाइफ में उतनी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। ये पानी का स्थान है और यहाँ पे पानी का एलिमेंट ज़रूर रहना चाहिए। यहाँ पे कोई वॉशरूम या किचन ना हो, कोई लाल रंग का सामान ना हो तो आपके लिए बहुत अच्छा है। मार्स जो प्लैनेट है वो साउथ डायरेक्शन को रूल करता है और इसके जो डेटी है वो यम है। तो जब मंगल की महादशा चल रही हो तो सदर्न साइड आदमी मूव करे तो उसके लिए अच्छा रहता है। इसी तरह से सैटर्न की जो डायरेक्शन है लॉर्ड शनि की, वो वेस्टर्न डायरेक्शन है और इसको जो यू रूल करते हैं डेटी वो है वायु। इसके बाद हम देखते हैं नॉर्थ ईस्ट जो कि ईशान कोण है। ईशान कोण को जुपिटर जो है वो रूल करते हैं, भगवान शिव इसके डेटी हैं। और साउथ नॉर्थ वेस्ट जो कि वायु स्थान है, इसको हम मून मून जो चंद्रमा है, चंद्रमा से इसको हम देखते हैं और चंद्रमा जो है इसको रूल करते हैं। साउथ वेस्ट को हम नैऋत्य कोण मानते हैं और ये Rahu का निवास यहाँ पे माना जाता है। ऐसा मानते हैं कि Rahu यहाँ निवास करते हैं, इसलिए साउथ वेस्ट को हमेशा पीला, अर्दन कलर, गोल्डन कलर से हम इसको रंगवाते हैं, जिससे कि Rahu आपका स्टेबल रहे। यहाँ पे सिर्फ भारी सामान रखा जाता है, यहाँ पे भी कोई वॉशरूम ना हो। Rahu की अगर महादशा चल रही हो, साउथ वेस्ट का डायरेक्शन वो होता है, लेकिन वहाँ पे कोई बाथरूम या किचन ना हो, अर्थ एलिमेंट हो, भारी सामान हो, तो ये आपको फ़ायदा देता है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी बारह राशियों के एलिमेंट के बारे में और उनके रिस्पेक्टिव डायरेक्शंस के बारे में, एंड कुछ प्लैनेट्स जो हैं, सेवन प्लैनेट्स, वो किस डायरेक्शन को रूल करते हैं जब उनकी महा महादशा चलती है। तो we have to see that those directions are kept very serene, very beautiful and very neat and clean. Thank you for watching this video. This is uh, astrologer Yash Chandra signing off. If you need any astrological or Vastu consultation, you can consult me at 97428 81188.